नमस्कार मित्रों, आप सभी का ओम digital study के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा राजस्थान सहित पांच राज्यों में चुनावों के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है और इसी चुनावी शेड्यूल के साथ साथ में आदर्श आचार संहिता भी लागू हो जाती हैं, प्रभावी हो जाती हैं। तो ये जो आदर्श आचार संहिता है, इसके लगने के बाद में क्या कुछ चीज़ें हैं वो परिवर्तित होती हैं, सरकारी तंत्र किस प्रकार से कार्य करता है, साथ ही साथ आप लोग जो ज़्यादातर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो प्रतियोगी परीक्षाओं पर क्या असर पड़ेगा। जो हमें उम्मीद थी कि आदर्श आचार संहिता से पहले पहले बड़ी भर्तियों के लिए विज्ञापन जारी है वो हो सकते हैं और वो चीज़ें हमें देखने को नहीं मिली, आचार संहिता भी लग गई है, तो आगे क्या कुछ रहने वाला है, क्या कर्मचारी चयन बोर्ड RPSC उसी प्रकार से कार्य कर पाएंगे अब जिस प्रकार से वो बिना आचार संहिता के पहले करते थे। तो इस संबंध में लीगल प्रोविज़न क्या है, भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा जो आदर्श आचार संहिता के लिए मैनुअल जारी किया जाता है उस मैनुअल में क्या प्रोविज़न है RPSC और कर्मचारी चयन बोर्ड यानी कि भर्ती एजेंसियों के संबंध में, वो चीज़ भी हम देखेंगे। उससे पहले आदर्श आचार संहिता की अगर बात करें तो आदर्श आचार संहिता क्या होती है, तो ये एक नियमावली होती है, दिशा निर्देश होते हैं, नियमों का एक समूह होता है जो जिस राज्य में चुनाव होने होते हैं या फिर लोकसभा के अगर पूरे भारत में चुनाव होते हैं या फिर किसी स्टेट के चुनाव होते हैं, तो इस समय वहाँ के प्रत्येक व्यक्ति को, जिसमें आपका मेनली ये जो आपके कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट, ये किसके लिए होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिकल आपके पार्टी के मेंबर्स के लिए, यानी कि जो विधायक के उम्मीदवार हैं या फिर जो आपके कार्यकर्ता हैं उनके लिए तो मेनली हैं। इसके साथ साथ में जो सिविल सर्वेंट्स हैं, सरकारी कर्मचारी हैं, उन पर भी ये आपके लागू होते हैं, उनको भी विशेष रूप से नियमावली का है वो ध्यान में रखना होता है, क्योंकि इसके लागू करने के पीछे, इनको प्रभावी बनाने के पीछे उद्देश्य यही रहता है कि चुनाव पूरी तरीके से क्या हो, निष्पक्ष हो। अगर चुनाव की घोषणा हो जाती है और घोषणा के बाद में इस मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के थ्रू जो आपका सत्ता पक्ष है उस सत्ता पक्ष पर भी यानी कि प्रेजेंट सरकार पर भी बहुत सारे अंकुश आपके लग जाते हैं, वो आपकी पूरी तरीके से स्वतंत्र तरीके से कार्य नहीं कर सकती हैं। और हम यूं भी कह सकते हैं कि पूरा जो सरकार का, स्टेट गवर्नमेंट का जो कार्यभार है वो पूरा राज्यपाल के अंडर में है वो चला जाता है। जिस प्रकार से एक राष्ट्रपति शासन लागू होता है वैसी ही सिचुएशन हो जाती है।
और जो आपके सरकारी मंत्री है, मुख्यमंत्री इत्यादि हैं, जिस प्रकार से पहले सरकारी वाहनों का इत्यादि यूज कर रहे थे तो वो भी उसके बाद में है वो यूज नहीं कर पाते हैं। हाँ, ये कर सकते हैं कि वो अपने ऑफिस से ले जा, ऑफिस से और आपके सरकारी उनका जो आवास है वहाँ तक जो वाहन का यूज़ कर सकते हैं। बाकी किसी पॉलिटिकल एजेंडे के लिए सरकारी मशीनरी का यूज़ नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ जो आपके जनसंचार माध्यम है, जो न्यूज़ चैनल्स इत्यादि है, जो गवर्नमेंट के हैं, सरकार के हैं, उनका भी यूज़ वो किसी भी प्रचार में नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ कोई भी नई जो घोषणा है, जैसे कि कोई भी नई आपकी योजना है वो लागू करना, किसी नया कोई शिलान्यास करना, किसी का उद्घाटन करना, तो ये चीज़ पूरी तरीके से प्रतिबंध रहती है, सरकार ये चीज़ नहीं कर सकती है। तो ये सारे के सारे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट हैं। इसके अलावा जो सरकार के को सहायता के लिए कुछ जो सरकारी कर्मचारी इत्यादि है वो अवेलेबल करवाए जाते हैं पहले, ठीक है, तो वो सरकारी कर्मचारी भी अब सरकार को, यानी कि अगर कोई भी राजनीतिक जो आपका मंत्री है या मुख्यमंत्री है कहीं अपनी चुनावी रैली के लिए जा रहा है तो उसके साथ में उनका जो पहले पीए था, ठीक है, सरकारी कर्मचारी, वो उनके साथ में है वो नहीं जाएगा। और किसी भी सरकारी जो सिविल सर्वेंट्स के साथ में मुख्यमंत्री या फिर कोई भी मंत्री बैठक इत्यादि भी, निजी बैठक भी नहीं कर सकता है। तो ये भी सिविल कोड ऑफ कंडक्ट है। इसके साथ साथ में और अगर बात करें तो ये तो बात हो गई, लेकिन हमारी क्या है, कर्मचारी चयन बोर्ड RPSC को इस सिविल कोड ऑफ कंडक्ट के दायरे में किस प्रकार से रखा गया है, वो चीज़ मेनली आपके काम की है। क्या भर्तियां और अभी निकल पाएगी या फिर हमें 2024 तक इंतज़ार करना पड़ेगा, ये जो आपकी मेनली डाउट है इन पर हम आज चर्चा करेंगे। तो देखिए, मॉडल ऑफ जो कोड ऑफ कंडक्ट है, आदर्श आचार संहिता है, ये for the guide guidance of political parties and candidates, यानी कि किसके लिए है, पॉलिटिकल पार्टी के लिए और उनके उम्मीदवारों के लिए, एंड अदर रिलेटेड गाइडलाइंस, और इससे ही संबंधित ये आपके और भी दिशा निर्देश हैं किसके लिए, और भी आपके कर्मचारी वृंद इत्यादि है, सरकारी सिविल सेवक हैं, उनके लिए भी आदर्श आचार संहिता का पालन करनी होती है। लेकिन और इसके साथ साथ में ये जो आपका चुनावी जो आपकी घोषणा है ये भी आप सभी को पता होगा अच्छी तरीके से, ठीक है। अब इसके लिए घोषणा तो कर दी है भारत निर्वाचन आयोग ने, लेकिन 30 अक्टूबर को इसका गजट नोटिफिकेशन जारी होना है। और ये बड़ा ही रोचक प्रश्न है, दिलचस्प प्रश्न है, आपको कमेंट करके इसका बताना है कि राजस्थान में इसका गजट नोटिफिकेशन कौन जारी करेगा, चुनावों के लिए जो अधिसूचना है गजट में प्रकाशन करेगा 30 अक्टूबर को, तो ये किसके द्वारा जारी की जाएगी, आप लोगों को कमेंट करके बताना है। 6 नवंबर को इसके लिए नॉमिनेशन है वो भरे जाएंगे और उसके बाद में नॉमिनेशन पर स्क्रूटनी होगी 7 नवंबर को, और किसी को नॉमिनेशन विड्रॉल करना है कैंडिडेट्स को तो वो आपका 9 नवंबर तक है वो कर पाएंगे, लास्ट डेट है इसकी 9 नवंबर। इसके बाद में आपका 23 नवंबर को वोट है वो हो जाएगा, इलेक्शन हो जाएगा, आप सभी को मतदान करना है और इसकी 3 दिसंबर को काउंटिंग हो जाएगी और 5 दिसंबर को आपका पूरी तरीके से ये चीज़ कंप्लीट हो जाएगी। तो आदर्श आचार संहिता है वो आपकी आज से है वो लग गई है और जब तक चुनाव पूरी तरीके से संपन्न नहीं हो जाते तब तक आदर्श आचार संहिता लास्ट डेट तक आपकी रहने वाली है। अब ये जो आदर्श आचार संहिता है इसमें यूपीएससी, RPSC और कर्मचारी चयन बोर्ड या फिर अन्य जो प्राधिकरण है जो आपके भर्ती परीक्षाओं का आयोजन करते हैं, तो उस संबंध में क्या प्रोविज़न है। आप लोग अलग अलग जगह अलग अलग स्टेटमेंट है वो पढ़ते होंगे, लेकिन जो आपकी ऑथेंटिक जानकारी है वो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, जो आपका मैनुअल राजस्थान सॉरी भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा जारी किया हुआ है। इसी मैनुअल में ये लाइन है वो लिखी गई है। इसमें कहा गया है कि संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी, तो यूपीएससी तो हमारे इसमें है नहीं, क्योंकि यूपीएससी जब लोकसभा का चुनाव होता है पूरे भारतवर्ष में होता है तब आपका यूपीएससी इसके दायरे में आती है। तो अब हमारे बात करें तो राज्य लोक सेवा आयोग यानी कि RPSC और कर्मचारी चयन आयोग में हम RSSB को रख सकते हैं, या किसी अन्य सांविधिक प्राधिकरण के माध्यम से अगर कोई नियमित भर्ती हो रही है, नियमित भर्ती अथवा नियुक्ति या पदोन्नति प्रमोशन, ठीक है, तो अपॉइंटमेंट है नियमित भर्ती और नियमित भर्ती के लिए नियुक्ति और पदोन्नति ये जारी रह सकती है, कंटिन्यू रह सकती है। और अगर कोई गैर सांविधिक जो निकाय है यानी कि नॉन स्टेचुरी बॉडी है, तो वो अगर भर्ती करवाना चाहता है तो उसके लिए क्या होगा, निर्वाचन आयोग से आपकी पूर्व अनुमति लेनी होगी। तो इससे हमें क्या निकल करके आया कि अगर आदर्श आचार संहिता में एक बात ये होती है कि ये जो भर्ती इत्यादि RPSC करती है, कर्मचारी चयन बोर्ड करती है, तो ये अपनी मर्जी से है वो नोटिफिकेशन नहीं निकालती हैं। इसके लिए पहले कार्मिक विभाग से और सरकार से क्या होता है, अनुमति लेनी होती है। सरकार से, कार्मिक विभाग से फाइनली जो आपकी इसके लिए अनुमोदन है वो आपका वहाँ से निकल जाता है और उसके बाद में आपकी कर्मचारी चयन बोर्ड तक या RPSC तक अभ्यर्थना है वो पहुँचती है। तो अगर किसी भर्ती के संबंध में अगर जैसे सेकंड ग्रेड की बात करें, फर्स्ट ग्रेड की बात करें या कुछ ऐसी और भी भर्तियां हैं कर्मचारी चयन बोर्ड की भी हैं, तो उन भर्तियों के संबंध में ये बातें हैं वो निकल कर के आ रही है कि उनके लिए आपकी क्या है कि कार्मिक विभाग से और इसकी जो वित्तीय स्वीकृति है वो आपकी जारी हो चुकी है सरकार के माध्यम से। तो अगर सरकार ने उनको वित्तीय स्वीकृति है वो दे दी है तो तो ये आपकी इसके लिए नोटिफिकेशन अभी भी जारी हो सकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि आचार आदर्श आचार संहिता लग गई और RPSC ने काम करना भी बंद कर दिया, कर्मचारी चयन बोर्ड भी अपने बोरिया बिस्तर समेट लेंगे, तो ये बात बिल्कुल कुछ नहीं है। अभी भी आपके भर्तियों के नोटिफिकेशन जारी हो सकते हैं, लेकिन इसके पीछे शर्त यह है कि अगर सरकार से पहले ही अनुमति मिल चुकी है उनका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। अगर अनुमति पहले नहीं मिली है तो अब सरकार अनुमति नहीं दे सकती है, ठीक है, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल एजेंडा हो जाएगा और इससे चुनाव प्रभावित भी हो सकते हैं। तो अगर पहले आपके इसके लिए उनके अनुमति उनको मिल चुकी है, RPSC को अभ्यर्थना प्राप्त हो चुकी है, तो RPSC भर्ती के लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर सकती है। इसके अलावा भर्ती के लिए आगामी परीक्षाओं के लिए RPSC ने शेड्यूल जारी नहीं किया है तो शेड्यूल भी जारी कर सकती है, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात है नियुक्ति की, तो नियुक्ति आदेश भी आपके रिजल्ट भी निकाले जा सकते हैं, उनकी काउंसलिंग भी करवाई जा सकती है और उनको नियुक्ति भी दी जा सकती है, ठीक है। लेकिन सरकार है वो कहीं किसी का अगर प्रमोशन करना है या फिर ट्रांसफ़र करना है या सरकार के थ्रू किसी की नियुक्ति करनी है तो गवर्नमेंट ये काम है वो नहीं कर पाएगी। भर्ती जो चयन बोर्ड है ये आपकी ज्वाइनिंग दे सकती है, ये सारा काम है वो कर्मचारी चयन बोर्ड RPSC कर सकता है। और कुछ अगर इनको कोई संशय होता है तो ये आपके निर्वाचन आयोग से परामर्श भी कर सकते हैं और उसके बाद में ये चीज़ अपनी कंटिन्यू रख सकते हैं। तो ये मेनली बात है किस संबंध में, RPSC और कर्मचारी के संबंध में आपको चीज़ें क्लियर हो गई होगी। दूसरी बात है कि अब हम तैयारी किसकी करें। अभी तक तो कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है, कुछ भर्तियों का आया है जैसे पशु परिचर का आया है, तो क्या हम नेट किए हुए हैं और एमएससी एमफिल किए हुए हैं तो हम पशु परिचर की तैयारी करेंगे क्या? तो इस संबंध में आपको क्या करना चाहिए, तो जिन भर्तियों के लिए नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जैसे कि बात करें, हम पहले RPSC की बात करेंगे उसके बाद में कर्मचारी चयन बोर्ड की बात करेंगे। तो RPSC में एक बहुत बड़ी भर्ती है असिस्टेंट प्रोफेसर की कॉलेज एजुकेशन में, और इसी के साथ साथ में कॉलेज एजुकेशन में लाइब्रेरियन की जो 20 साल के बाद में निकली है और पीटीआई की भी। तो ये जो वैकेंसीज हैं इनके लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आप ज़रूर इसके लिए है वो तैयारी करें, आपने आवेदन भी कर लिया होगा इसके लिए, ठीक है। दूसरी बात है, अगर आपने आवेदन किया है, आपकी नेट सेट नहीं है, नेट जेआरएफ नहीं है, तो आप नेट के लिए दिसंबर में अभी एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, तो दिसंबर में आप एग्ज़ाम फॉर्म ये फिल करके दिसंबर में आपका एग्ज़ाम होगा, तो नेट में भी आप अपीयर हो सकते हैं और उसके बाद में निश्चित तौर पर आप एग्ज़ाम है वो इसका दे सकते हैं। और फरवरी मार्च में आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्ज़ाम है वो होना है, ठीक है। दूसरी बात है, अगर आप असिस्टेंट इंजीनियर एएन के लिए मैकेनिकल का जो नोटिफिकेशन आपका जारी हो चुका है ऑलरेडी, और आरएएस मुख्य परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा हो चुकी है, तो मुख्य परीक्षा तो होनी ही है 2024 में कभी भी, ठीक है। तो मुख्य परीक्षा के जो अभ्यर्थी जिनको लगता है कि पूरी तरीके से हम सेफ जोन में हैं और प्रारंभिक परीक्षा क्लियर कर लेंगे, तो उनको मुख्य परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। इसके अलावा जो बहुत ही कम नंबरों से आप सेकंड ग्रेड में रह गए हैं, स्कूल लेक्चरर में रह गए हैं या फिर रीट प्रतियोगी परीक्षा में रह गए हैं, तो आपको इन प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी भी कंटिन्यू रखनी चाहिए। जो स्कूल लेक्चरर वाले, इसमें भी आपके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जो आपके अपीयर हो रहे हैं, तो उनको स्कूल लेक्चरर से पहले असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि आपका असिस्टेंट प्रोफेसर का है वो स्कूल लेक्चरर से थोड़ा सा वाइड है। अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करेंगे तो स्कूल लेक्चरर वाला आपका ऑटोमेटिकली ही हो जाएगा, ठीक है। कुछ चीज़ें आपकी हिंदी इंग्लिश है वो बचेगी, तो वो बाद में अभी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बात है। बाकी सेकंड ग्रेड वाले, सेकंड ग्रेड की भर्ती आपकी निश्चित तौर पर है वो आ जाएगी, और अगर इनके पास में RPSC के पास में अभ्यर्थना पहुंच गई है तो ये नोटिफिकेशन जारी कर देंगे, और नहीं तो आप है वो दिसंबर तक इंतजार करें, दिसंबर के एंड में लगभग लगभग आपका नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा। इसके अलावा बात करें कर्मचारी चयन बोर्ड की, तो कर्मचारी चयन बोर्ड ने तो ऑलरेडी आपके भर्ती परीक्षाओं के क्या कर दिए हैं, कैलेंडर जारी है वो कर दिया है, ठीक है। तो ये जो भर्ती परीक्षा का कैलेंडर जारी किया है, इसका मतलब है कि ये भर्तियां आपके निश्चित तौर पर होनी तो है, चाहे कोई भी सरकार आए, ये भर्तियां आपकी है वो रद्द नहीं होगी, ठीक है। और कुछ भर्तियां जैसे कि अगर बात करें सूचना सहायक की, जीएनएम, एएनएम, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर, कनिष्ठ लेखाकार, संगणक, ये जो भर्तियां हैं, इन भर्तियों के लिए तो आपका क्या है, पशु परिचर इत्यादि के लिए नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है और आपने आवेदन भी कर लिया होगा और पशु परिचर का अभी आवेदन स्टार्ट होंगे, ठीक है। तो जिनका आवेदन किया हुआ है, नोटिफिकेशन जारी हो गया है, डेट जारी हो गई है, तो फिर आपको घबराने की आवश्यकता ही नहीं है। इनको अच्छी तरीके से आप तैयारी करें, बहुत आपको समय मिला है। दूसरी बात है, कुछ ऐसी भर्तियां जैसे कनिष्ठ अभियंता है, जेएन की है, कनिष्ठ सहायक की है, पटवारी की है, प्लाटून कमांडर की है, आपकी छात्रावास अधीक्षक की है, सुपरवाइजर की है, महिला सुपरवाइजर, ठीक है। तो ऐसी कुछ वैकेंसीज हैं, इनके लिए आपका नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, लेकिन डेट आ गई है। तो डेट के अकॉर्डिंग अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो अभी से आपको तैयारी करनी होगी, बाद में नोटिफिकेशन आएगा हम तैयारी करेंगे तो वो फिर एक प्रकार की आपकी बहुत बड़ी है वो गलती होगी, भूल होगी और उससे आपको सेटबैक भी मिल सकता है। तो इसीलिए आपको तैयारी है वो जो भी आपका लक्ष्य है उस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए अभी से आपको तैयारी है वो शुरू कर देनी चाहिए और अच्छी तरीके से ये जो आपके पास में समय है बिना किसी आसपास के पॉलिटिकल एजेंडे में शामिल हुए आप बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी करें।
और जो अभ्यर्थी जिस जिस एग्ज़ाम के लिए आप एलिजिबल हैं, जिसके नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं, तो सबसे पहले तो प्रायोरिटी उनको देनी है। और दूसरी बात है, आपने पहले भी आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है और बहुत ही कम नंबरों से आप जिस भर्ती परीक्षा में पीछे रह गए हैं, तो उस भर्ती परीक्षा की सेकंड ग्रेड की, स्कूल लेक्चरर की, रीट की, इसमें अगर आप थोड़े बहुत नंबरों से पीछे रहे हैं तो वापस वही आपको सिलेबस उठाना है और उनकी ही तैयारी करनी है। दूसरी बात है ज़िलों की, तो ज़िलों के संबंध में क्या होगा, तो ज़िलों के संबंध में जैसे आपका बीकानेर वाला है और भी कुछ जो ज़िले हैं, नीम का थाना इत्यादि, जालोर के, तो उन ज़िलों के संबंध में, सांचौर के उन ज़िलों के संबंध में आपका क्या है, एक बार थोड़ी सी अधिसूचना आपकी पुनः जारी हुई, कुछ तहसीलों को इधर उधर और किया गया है, अभी मैप तो उन्होंने जारी नहीं किया है, ठीक है, तो मैप जारी अब होगा भी नहीं। और तीन जिले नए की घोषणा कर दी है, तो जिले अभी आपको कितने हैं, पचास जिलों के अकॉर्डिंग ही क्या करनी है, पढ़ाई करनी है। तीन जिले और जो बनाए हैं इसके लिए अभी कोई ऑथेंटिक यानी कि अधिसूचना जब तक गजट नोटिफिकेशन जारी नहीं हो जाता है तब तक ये जिले जिन्हें है वो माने नहीं जाएंगे, ठीक है, कंसीडर नहीं किए जाएंगे। तो ऑफिशियली जो गजट नोटिफिकेशन है पचास जिलों का हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आप तैयारी करें। और बाकी दो तीन जिले इधर उधर कोई बाद में होता भी है तो वो आप अच्छी तरीके से इतने पचास करेंगे तो बाकी वाले तो हो जाएंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो इसके अकॉर्डिंग आप बेहतरीन तरीके से आप तैयारी कीजिए और अपने जो लक्ष्य है उस लक्ष्य के प्रति डेडिकेशन के साथ में है वो लगे रहें। साथ ही साथ राजस्थान सामान्य ज्ञान की इतिहास, कला, संस्कृति, भूगोल, राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था, इसकी बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के लिए Om digital study mobile application जो लर्निंग एप्लीकेशन है हमारा, वो आप ज़रूर डाउनलोड करें। वहाँ पर हमारी क्लासें चल रही है और भी हम अलग अलग भर्ती परीक्षाओं की उसके सिलेबस एग्जाम पैटर्न के अनुसार और भी हम आपके असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, एसओ के लिए तो स्टार्ट है, जेएन के लिए भी स्टार्ट है, ठीक है, लाइब्रेरियन, पीटीआई, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर, संगणक, इन तमाम भर्ती परीक्षाओं के लिए हम बैच स्टार्ट करेंगे जल्द ही, तो आप ज़रूर ज्वाइन करें। साथ साथ अगर आपको लगता है कि हमारी जो कंसेप्चुअल तैयारी बहुत बेहतरीन है, बहुत अच्छी है, हमें केवल प्रैक्टिस करनी है, तो Om digital study test series वाला मोबाइल एप्लीकेशन ज़रूर डाउनलोड करें। वहाँ पर आपको बेहतरीन तरीके से क्वालिटी टेस्ट सीरीज मिलेगी शेड्यूल के अकॉर्डिंग और अच्छी तरीके से आप उनकी प्रैक्टिस कर पाएंगे। तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। ये चीज़ आपकी सारी अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए हो गई होगी, ठीक है। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। और भी आपके कोई डाउट रह जाते हैं, कमेंट रह जाते हैं, तो आप कमेंट ज़रूर करें। Thank you so much all of you, बहुत बहुत धन्यवाद।